Captain Jack Sparrow.
Hello दोस्तों, आज हम आपको इस video में Tata Intra V ten B S six की तुलना करेंगे Mahindra Supro maxi truck T six B S six से। इस video में हम आपको इन दोनों गाड़ियों की कीमत, payload capacity, engine power and torque और साथ में हम आपको इन दोनों गाड़ियों का mileage भी बताएंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। ये video देखने से पहले subscribe कर लें jai hind car channel को और press कर लें Bell icon को, क्योंकि इस चैनल पर हम आपको गाड़ियों से जुड़ी जानकारी बताते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के डायमेंशन के बारे में। तो आपको intra v10 की लेंथ मिल जाती है बयालीस सौ बयासी एम एम की और विड्थ मिल जाती है सोलह जीरो तीन एम एम की और व्हील बेस मिल जाता है बाईस सौ पचास एम एम का और जी बी डब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट मिल जाता है आपको intra v10 में इक्कीस सौ बीस के जी का। वहीं पे supro maxi truck में मिलता है आपको लेंथ इकतालीस सौ अड़तालीस एम एम की, विड्थ मिलती है पंद्रह सौ चालीस एम एम की और व्हील बेस मिलता है आपको दो हज़ार पचास एम एम का। वहीं पे जी बी डब्ल्यू यानी ग्रॉस व्हीकल वेट मिलता है आपको supro maxi truck में इक्कीस सौ पैंतीस के जी का। वहीं पे दोनों गाड़ियों में आपको intra v10 में लेंथ ज़्यादा मिलती है supro maxi truck से एक सौ चौंतीस एम एम की और intra v10 में विड्थ भी ज़्यादा मिलती है आपको तिरसठ एम एम की। वहीं पे intra v10 में आपको व्हील बेस भी ज़्यादा मिलता है 200 एम एम का। वहीं पे जी बी डब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट कम मिलता है आपको सुप्रो से intra v10 में पंद्रह के जी का। तो आप देख ही सकते हो कि कौन सी गाड़ी आपको लंबी मिलती है, कौन सी गाड़ी आपको चौड़ी मिलती है, किसमें आपको ज़्यादा वेट मिलता है, किसका आपको व्हील बेस ज़्यादा मिलता है। तो चलिए आगे चलते हैं। आइए अब बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के इंजन के बारे में। तो आपको intra v10 में मिलता है टू सिलेंडर 800 सीसी का D I B S six diesel engine, जो देता है आपको बयालीस बी एच पी की पावर सैंतीस सौ पचास आर पी एम पे और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क 1800 से 2500 आर पी एम पे। वहीं पे बात करें supro maxi truck की, तो आपको इसमें मिलता है टू सिलेंडर 909 सीसी का B S six diesel engine, जो देता है आपको सैंतालीस बी एच पी की पावर सैंतीस सौ पचास आर पी एम पे और एक सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क सोलह सौ से तैंतीस सौ आर पी एम पे। तो आप देख ही सकते हो कौन सी गाड़ी में आपको इंजन सीसी ज़्यादा मिलती है और कौन सी गाड़ी में आपको पावर एंड टॉर्क ज़्यादा मिलता है। अगर बात करें दोनों गाड़ियों के इंटीरियर की, तो आपको दोनों ही गाड़ियों में मिलती है power steering, lockable glove box, 12 volt का charger socket, driver and co driver के लिए सीट बेल्ट, साथ में पार्किंग ब्रेक और आपको दोनों ही गाड़ियों में मिल जाती है एसी।
और सीटिंग कैपेसिटी मिलती है आपको इंट्रा वी टेन में डी प्लस टू की, यानी कि तीन लोगों के लिए। और supro maxi truck में मिलती है आपको डी प्लस वन की, यानी कि दो लोगों के लिए। और ये video बनाने के लिए जिन्होंने हमसे बोला है कमेंट करके, वे हैं अरूप सरकार जी। अगर बात करें दोनों गाड़ियों के क्लच और गियरबॉक्स की, तो आपको intra v10 में five speed manual gearbox मिलेगा और क्लच मिलती है आपको intra v10 में single plate dry friction diaphragm type clutch. वहीं पे supro maxi truck में मिलता है आपको five speed manual gearbox और क्लच मिल जाती है आपको supro maxi truck में single plate dry friction clutch. और आप जान लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के mileage and fuel tank के बारे में, तो आपको intra v10 का mileage मिल जाता है उन्नीस से बीस के एम पी एल का। वहीं पे इस गाड़ी का आपको फ्यूल टैंक मिलता मिल जाता है तीस लीटर का। अगर बात करें supro maxi truck की, तो आपको इस गाड़ी का mileage मिल जाता है इक्कीस पॉइंट चौरानवे के एम पी एल का। वहीं पे बात करें फ्यूल टैंक के बारे में, तो आपको supro maxi truck में मिल जाता है तैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक। और अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के टर्निंग रेडियस की, यानी कि ये दोनों गाड़ियाँ कितनी कम जगह में घूम सकती हैं। तो आपको intra v10 में मिलता है चार पॉइंट पिचहत्तर मीटर का और वहीं पे supro maxi truck में मिलता है आपको चार पॉइंट सेवन मीटर का। और अब बात करें टायर की, तो आपको intra v10 में मिलते हैं चौदह इंच के टायर और वहीं पे supro maxi truck में मिलते हैं आपको तेरह इंच के टायर। अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो आपको intra v10 में ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है एक सौ पचहत्तर एम एम की। वहीं पे supro maxi truck में मिल जाती है आपको एक सौ तिहत्तर एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस। और दोनों गाड़ियों में आपको वारंटी मिलती है intra v10 में दो साल और बहत्तर हज़ार किलोमीटर की, और वहीं पे supro maxi truck में मिलती है आपको तीन साल और अस्सी हज़ार किलोमीटर की वारंटी। और अब बात करते हैं दोनों गाड़ियों के सस्पेंशन की, तो आपको मिलते हैं intra v10 में रिजिड लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन, यानी कि फ्रंट में छः और रियर में मिलेंगे आपको सात लीफ स्प्रिंग। और supro maxi truck में मिलते हैं आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन, यानी कि फ्रंट में मिलेंगे आठ पटा और रियर में मिलेंगे आपको छः पटा। और ब्रेक मिल जाते हैं आपको दोनों ही गाड़ियों में, फ्रंट में मिलेंगे डिस्क ब्रेक और रियर में मिलेंगे आपको ड्रम ब्रेक। आइए अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों की लोड बॉडी, लंबाई और चौड़ाई और payload capacity के बारे में। फिर बताएंगे हम आपको इन दोनों गाड़ियों की कीमत।
तो आपको intra v10 की लोड बॉडी लंबाई मिल जाती है आठ फीट दो इंच की और इस गाड़ी की लोड बॉडी चौड़ाई मिल जाती है आपको पाँच फीट तीन इंच की और इस गाड़ी की पेलोड कैपेसिटी मिलती है आपको एक हज़ार के जी की। और वहीं पे बात करें supro maxi truck की लोड बॉडी लंबाई की तो आपको मिल जाती है आठ फीट दो इंच की और इस गाड़ी की आपको चौड़ाई मिल जाती है पाँच फीट की। अगर बात करें supro maxi truck की payload capacity की तो आपको मिल जाती है एक हज़ार के जी की। तो आपको दोनों गाड़ियों में कुछ खास फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, दोनों गाड़ियों में आपको हर चीज़ समान मिलती है। अगर बात करें कीमत की तो आपको intra V ten B S six के टॉप एंड वेरिएंट की कीमत मिलती है छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये। और वहीं पे Supro maxi truck T six B S six की यानी कि टॉप एंड वेरिएंट की कीमत मिलती है आपको छः लाख इक्कीस हज़ार रुपये। तो कैसी लगी हमारी video कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you.